प्यारे बच्चों, आज क्लास ट्वेल्थ आर्ट्स विषय का हिंदी कोर का एग्जाम हो चुका है। आप लोग आंसर मिला लीजिए। साइंस वाले बच्चे इसको ध्यान से देख सकते हैं कि उनका भी क्वेश्चन इसी तरह का कुछ आएगा। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलते रहेगी। तो हम लोग जल्दी जल्दी आंसर मिला लेते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप लोगों ने कितना सही किया। सबसे पहले आपका तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तो यहाँ पर पद्यांश को पढ़ना और एक से चार तक के विकल्प का सही चयन करना है। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन कहता है, कवि किसके बारे में बात कर रहा है? तो यहाँ आप सबसे पहले ही पढ़िए, फूल तुम हो सुहावने सरस, नहीं प्यारे लगते हो किसे। तो फूल तुम क्या हो, तो यहाँ फूल के बारे में बोला जा रहा है, तो इसलिए पहला का जो है आपका बी हो जाएगा फूल के। दूसरा क्वेश्चन कहता है, फूल सदा किस प्रकार मिलते हैं? तो फूल जो है हमें सदा क्या मिलते हैं, तो खिले हुए मिलते हैं, तो यहाँ पर बी हो जाएगा खिले हुए। फिर है फूल सबको क्या करता है? तो फूल है जो सबको क्या करता है, लुभा लेता है, अपनी ओर क्या करता है, लुभाता है, इसलिए यहाँ ए हो जाएगा तीसरा का ए। चौथा जो है वो कह रहा है फूल की चाह कहाँ चढ़ने की है? तो किसी के सिर पर, सभी के सिर पर, कहीं भी। तो यहाँ तीनों है, इसलिए आपका डी हो जाएगा इनमें से सभी। फिर है गद्यांश को पढ़ना और पाँच से आठ के सही विकल्प का चयन करना है। स्वस्थ रहने के लिए एक उत्तम औषधि है प्रातः काल का भ्रमण। तो यहाँ स्वास्थ्य के बारे में बात कर रहा है। अब सीधे हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं कि स्वास्थ्य रहने की उत्तम औषधि क्या है। तो स्वास्थ्य रहने की उत्तम औषधि क्या है, तो प्रातः काल का भ्रमण, जो शुरू में ही लिखा हुआ था क्वेश्चन में। छठा है भ्रमण से क्या क्या स्वस्थ रहता है। तो भ्रमण से जो है आपका तन और मन दोनों स्वस्थ रहता है। सातवां है शरीर के सभी अवयवों को स्वस्थ रखने के लिए क्या आवश्यक है, तो आपको शुद्ध हवा आवश्यक है, तो यहाँ पर सातवां का ए हो जाएगा। आठवां है भ्रमण क्या एक क्या है, तो भ्रमण एक क्या है, तो एक तरह का ये व्यायाम है, तो आठवां का बी हो जाएगा। नौवां है समाचार लेखन की शैली कौन सी है, तो समाचार लेख, लेखन की शैली जो है उल्टा पिरामिड शैली है। ये बहुत बार एग्जाम में आया और आप बोले भी थे कि इम्पोर्टेंट है। दसवां है टीवी किस प्रकार का जनसंचार माध्यम है, तो टीवी जो है वो देखने और सुनने दोनों के काम आता है, इसलिए दृश्य श्रव्य माध्यम है वो। हम लोग टीवी को देखते भी हैं और सुनते भी हैं। ग्यारह है एक अच्छे संपादक में क्या गुण होने चाहिए, तो एक अच्छे संपादक में विश्वसनीयता, निष्पक्षता, ईमानदारी तीनों गुण होने चाहिए, इसलिए डी हो जाएगा इनमें से सभी। बारह है रिमाइंडर को हिंदी में क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं अनुस्मारक।
तो बारह का बी हो गया आपका। तेरह है, किसी विशेष विषय विशेष पर विचारों की श्रृंखलाबद्ध तर्कपूर्ण और विश्लेषणात्मक प्रस्तुति को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग फीचर कहते हैं। तो तेरह का ए हो जाएगा। चौदह है, जब कहानी पढ़ते पढ़ते पाठक कौतूहल की पराकाष्ठा पर पहुंच जाए तो उसे क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं चरमोत्कर्ष। तो यहाँ पर चौदह का बी हो जाएगा। पंद्रह है, संचार भाषा में किन तत्वों की प्रचुरता है? तो संचार भाषा में जो है वो है संकेताक्षरों और कूट पदों की प्रचुरता है, तो ए हो जाएगा। फिर है आपका निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर 16 से 20 के सही विकल्प का चयन करना है। तो इस ये तो क्वेश्चन आपके पास है, सीधे हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। 16 है, कवि किसका भार लिए फिर रहा है? तो कवि जो है वो यौवन का भार लिए फिर रहा है। उन्मादों में क्या लिए फिरता है? तो उन्मादों में क्या लिए फिरता है? तो यहाँ हो जाएगा उन्मादों में अवसाद लिए फिरता है। अठारह है, उपयुक्त पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो इसका रचयिता जो है हरिवंश राय बच्चन जी हैं। उन्नीस है, कवि बाहर से हंसता फिरता, कवि बाहर से हंसता भीतर से क्या होता है? तो भीतर से वह रोता है। तो उन्नीस का आपका ए हो जाएगा। बीस है आपका, कवि किसका भार लिए फिरता है? तो कवि जो है वो जग जीवन का भार लिए फिरता है। इक्कीस है, पतंग कविता किसकी रचना है? तो पतंग जो है वो आलोक धनवा की रचना है, तो इक्कीस का ए हो जाएगा। बच्चे दौड़ते समय किसके कठोर सतह को नरम बना देते हैं? तो यहाँ हो जाएगा छत, छत के कठोर सतह को नरम बना देते हैं। तेईस है, कविता के बहाने कविता किस प्रकार की रचना है? तो ये जो है आपका है छंद युक्त कविता है। चौबीस है, बात सीधी थी पर कविता के कवि कौन है? तो इसके जो कवि हैं वो है आपका कुंवर नारायण। पच्चीस है, भक्तिन का दामाद क्या लड़ाने का आदि था? तो भक्तिन का जो था वो तीतर लड़ाने का आदि था, तो पच्चीस का आपका सी हो जाएगा। छब्बीस है आपका, लेखक के मित्र ने बाजार को कौन सा नाम दिया? तो लेखक ने मित्र के बाजार को शैतान का जाल नाम दिया था। सत्ताईस है, किशन दा यशोधर बाबू को रोज सुबह जल्दी किस कारण उठाते थे? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा घर का काम करने के लिए, पढ़ाई लिखाई करने के लिए, सुबह जल्दी उठने की आदत डालने के लिए, ध्यान और योग के लिए। तो यहाँ पर सी हो जाएगा, सुबह जल्दी उठने की आदत डालने के लिए।
अट्ठाईस है, जूस कहानी के नायक का मन किसके लिए तरसता था? तो ये जो है वो आपका पढ़ने के लिए उनका मन तरसता था। सिंधु घाटी सभ्यता की संस्कृति को आप किस श्रेणी में रखते हैं? तो इसको हम लोग खेतीहर संस्कृति के रूप में रखते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है, अतीत के दबे पांव पाठ के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है ओम थानवी। तो बच्चों ये थे आपके तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर। जल्द ही हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को भी देख लेंगे, अति लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को भी देख लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।